सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों, एक भर्ती की आपको जानकारी देनी थी। एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है और यदि आप इन भर्ती के लिए इच्छुक है तो ज़रूर आप अप्लाई करना, क्योंकि दसवीं पास के लिए, बारहवीं पास के लिए हैं। Employees State Insurance Corporation में भर्ती निकली है आपके लिए, कर्मचारी राज्य बीमा निगम में, ठीक है। MTS की हैं, UDC की हैं, स्टेनो की हैं। तो जिस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी हम भर्ती की सबको जान के आपको देंगे स्टेप बाय स्टेप, तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखना। आज का वीडियो आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं करा, लाइक कर देना, शेयर कर देना और हम आपके लिए पल पल की जानकारी लाते रहते हैं। कोई भी अपडेट आता है तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। तो जान लेते हैं इन भर्ती के बारे में। तो साथियों, पंद्रह जनवरी से ESIC में एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा और इसका लास्ट डेट क्या है, पंद्रह फरवरी। तो पूरा एक महीना मिलेगा दोस्तों आपको अप्लाई करने के लिए। आप आराम से अप्लाई करना। जनरल, EWS और OBC वालों के लिए एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस है पाँच सौ रुपये एंड SC ST PH की दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस कितनी है, ढाई सौ रुपये एंड फीमेल की दोस्तों ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस है। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। किस प्रकार आपको अप्लाई करना उसके लिए वीडियो बना देंगे। तो पंद्रह जनवरी से एप्लीकेशन फॉर्म बनने शुरू हो जाएंगे, ठीक। ये बात आप समझ चुके हो Employees State Insurance Corporation में। अब आगे बात करते हैं दोस्तों, इसमें पोस्ट काफ़ी सारी हैं तो हम आपको बताएंगे धीरे धीरे, तो प्लीज़ वीडियो ध्यान से देखो। अब बात कर लेते हैं आपकी एज के बारे में। दोस्तों, अप्लाई करने के लिए आपकी उम्र सीमा क्या होना चाहिए, मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बिना तो कुछ भी नहीं है। यदि आपकी एज नहीं होगी तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। दोस्तों ध्यान दो, अप्लाई करने के लिए आपकी एज 18 साल से लेके 27 साल के बीच होना चाहिए। जी हाँ मेरे भाइयों, यदि आपकी एज 18 साल से 27 साल के बीच है तो आप अप्लाई कर सकते हैं MTS के लिए, ठीक है, UDC के लिए, स्टेनो के लिए। और हाँ दोस्तों, यदि आप SC, ST या OBC से आते हैं तो पाँच साल की छूट आपको मिलने वाली है और OBC से आते हैं तो तीन साल की छूट आपको मिलने वाली है। लेकिन आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए ऑल इंडिया वाला, ठीक है। यदि है तो आप दोस्तों ज़रूर अप्लाई करना। बाकी यदि आप MTS के लिए अप्लाई करते हो तो आपकी एज 18 साल से लेकर 25 साल के बीच होना चाहिए। UDC के लिए अप्लाई करते हो दोस्तों, आपकी एज 18 साल से लेकर 27 साल के बीच होना चाहिए, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर आपकी एज 18 साल से लेकर 27 साल के बीच है तो आप अप्लाई कर पाओगे। अब आगे बात करते हैं दोस्तों आपकी वैकेंसी के बारे में। टोटल मिलाकर दोस्तों जो वैकेंसी है तीन हज़ार आठ सौ सैंतालीस। जी हाँ मेरे भाई, आपने सही सुना दोस्तों, इतनी वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और ये भी ऑल इंडिया बाहर के किसी भी राज्य से आते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम आपके एजुकेशन के बारे में। आपकी पढ़ाई क्या होना चाहिए अप्लाई करने के लिए। कर्मचारी राज्य बीमा निगम में अप्लाई करने के लिए आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। दोस्तों ये जो भर्ती आई है दसवीं पास के लिए हैं, बारहवीं पास के लिए एंड डिग्री पास के लिए हैं। यदि आप ग्रेजुएट पास हैं तो अप्लाई कर सकती हैं। तो सभी के लिए भर्ती आउट हो चुकी हैं। जैसे कि यदि आप UDC के लिए अप्लाई करते हो अपर डिवीज़न क्लर्क के लिए तो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए।
आपने डिग्री किसी विषय से किया हो दोस्तों, आप अप्लाई कर सकते हैं UDC में, ठीक है। ये बात आप समझ चुके हो। अब आगे बात करते हैं, यदि आप स्टेनो के लिए अप्लाई करते हो तो भाई आप बारहवीं पास होने चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको स्टेनो आनी चाहिए, केवल वही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं स्टेनो में। अब बात करते हैं MTS के बारे में, मल्टीटास्किंग स्टाफ के बारे में दोस्तों दसवीं पास के लिए बढ़ती हैं ऑल इंडिया। यदि आप टेंथ पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। तो एक बढ़िया मौका है दोस्तों आपके पास सरकारी नौकरी पाने का। यदि आपका सपना है गवर्नमेंट जॉब करने का तो भाई इस भर्ती में आप ज़रूर अप्लाई करना। तीन हज़ार आठ सौ सैंतालीस वैकेंसी है, ये भी ऑल इंडिया, तो हर स्टेट के बंदे अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, हमने आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता दिया है। एक एग्जांपल हम आपको बता देते हैं, जैसे कि आप यूपी से आते हैं, उत्तर प्रदेश से, तो आप देख लेना सभी कैटेगरी वाइज दोस्तों इसमें वैकेंसी दे रखी है। जनरल की हुई, एससी की हुई, एसटी की हुई, ओबीसी की हुई, ईडब्ल्यूएस की हुई। तो आप देखो जैसे कि आप UDC के लिए अप्लाई करते हो तो इसमें यूआर की वैकेंसी है सत्तर है, एससी की है सात, एसटी की वैकेंसी नहीं है, ओबीसी की दोस्तों नौ है, ईडब्ल्यूएस की तीन है, कुल मिलाकर छत्तीस वैकेंसी है उत्तर प्रदेश के लिए दोस्तों UDC की। स्टेनोग्राफर की दोस्तों तीन है जनरल की, एंड एससी की नहीं है, एसटी की एक है और ओबीसी की एक है, कुल मिलाकर पाँच वैकेंसी है। इसी प्रकार आपको देखना, ये रहा नोटिफिकेशन दोस्तों, और नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों हम वहाँ पर आपको पल पल की जानकारी देते रहते हैं। कोई भी अपडेट आता है, भर्ती आती है, तो सभी नोटिफिकेशन हम आपको टेलीग्राम के जरिए बताते हैं, अपलोड कर देते हैं दोस्तों वहाँ पर आपको। तो यदि आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ज्वाइन कर लेना, आप टेलीग्राम पर जाना, सर्च करना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अब आगे बात करते हैं MTS के बारे में। दोस्तों MTS की जनरल की कितनी है, इक्यावन, एससी की है दोस्तों पच्चीस एंड एसटी की एक, ओबीसी की इकतीस एंड ईडब्ल्यूएस की है ग्यारह, कुल मिलाकर एक सौ उन्नीस वैकेंसी है MTS की यूपी में, ठीक है। इसी प्रकार आपको देखना जिस राज्य से आप आते हैं, स्टेट से आते हैं दोस्तों, उस स्टेट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर जो वैकेंसी है सबसे ज़्यादा MTS की है एक सौ उन्नीस, दसवीं पास के लिए भर्ती हैं, स्टेनो की हैं दोस्तों पाँच, बारहवीं पास के लिए भर्ती हैं ये, एंड UDC कितनी है दोस्तों छत्तीस, ठीक है, ये डिग्री पास के लिए भर्ती है। तो हमने आपको तीनों ही बता दिया, इसी प्रकार आपको देखना है। बाकी दोस्तों आपको नोटिफिकेशन टेलीग्राम पर मिल जाएगा, लिंक हमने नीचे दे दिया है, आप डाउनलोड कर लेना। तो भर्ती की ऑलमोस्ट हमने सबको जानकारी दे दी है, आपके लिए वैकेंसी आ चुकी है। Employees State Insurance Corporation में दोस्तों कर्मचारी राज्य बीमा निगम में आपके लिए भर्ती आ चुकी है, UDC की, MTS की एंड स्टेनो की। पंद्रह जनवरी से एप्लीकेशन फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे और पंद्रह फरवरी इसका लास्ट डेट है। तो पूरा एक महीना मिलेगा दोस्तों आपको अप्लाई करने के लिए। मेल फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। तो एक बढ़िया मौका है दोस्तों सरकारी नौकरी पाने का, तो आप जरूर अप्लाई करना। दसवीं पास के लिए भर्ती हैं, बारहवीं पास के लिए भर्ती हैं, और एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस है पाँच सौ रुपये, हम आपको बता चुके हैं जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के वालों के लिए एंड फीमेल, एस सी, और पीएच के लिए दोस्तों ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस रखी है। एज आपका दोस्तों अठारह साल से लेकर सत्ताईस साल के बीच होना चाहिए। एस सी, एस टी वालों के दोस्तों पाँच साल की एज में छूट है और ओबीसी वालों के लिए दोस्तों तीन साल की एज में छूट है। तो कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ऑल इंडिया वाला आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आप इन भर्ती के लिए ज़रूर अप्लाई करना जो बच्चे जी वाले हैं। बाकी आज की वीडियो में इतना ही था। अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर दो, शेयर कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हम आपके लिए पल पल की जानकारी लाते रहते हैं, कोई भी अपडेट आता है तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।